बच्चों हम बू मंडली करन के पारे में पोड़ रहे हैं तो बूमंदल में इस सब देखे थे यूसका्ष सब्जी स समय leakage सारी चीजए है हमारे यहां मिल नहीं रही तहीं कुछ नगे कर जाता शीने एक बुद्राईं लेकर जाता है इस तरह से वह सारी चीज़ें एक जगे से दूसरे स्थान तो इस तान आप देखेंगे एक महामारी के रूप में उस्था में फैला हुआ था यह प्लेग जो था वह एक तो चूबहों से पहलता है जिसमें मावेशियों में भी पहलता है क्योंकि यह केटारों बड़ी 1090 के दसक में यह रिंडर पेश्ट नामक बिमारी जो थी बहुत तेजी से फैली थी और यह मावेशियों प्लेग की तरह पैलने वाली एक बिमारी थी जिसे लोगों की अजिवीका और इस्थानी जो अर्थ्वेवस्था थी उस पर इसका गहरा असर पड़ा था प्राचीन जिन्दिगी थी वह बिताने में वे सफल पूए थे लेकिन उसके बात बात देखेंगे कि वहाँ पर जिन्दिगी जो थी उनकी काम का जमीन पालती पस्वों के सहारे ही उनका जीवन चलता था पर एक तरह से उनका जो काम करने के पैसन और चलन जो नहीं था वह भी उनको क सब्सक्राइब अबस ने शनैयी से आप से जीवलिया सब्सक्राइब चीज़ों नहीं है तो काई रहती उतने साफ जा मर्त प्रिशता किसिंटा मेश्फलम प्रदेश वे उपनिवेस बनाना चाहेते हैं कि यहां पर कच्छा माल और खनिजबंडा इतना जाधा था कि आफेरिका के जो इस लेकर अपने देज से लेकर अपने देज भीजते थे वहां से पर निर्मित माल अपने वापस अफ्रिका में विद उसको खपद करते थे इससे उनको आमदनी ज्यादा होती जो है आसानी से उने मिल जा रहा हुआ उस चीज को कुछ बहन नहीं करना पड़ रहा है इससे तनका पर काम कर नहीं करना चाहते थे लेकिन मजदूरों की भरती और उनके अपने पास रोक काम करते थे और वे उस जमीन से जुड़े हुए थे इसके उनको तरदिकारे कानूनों भी बदल दिये गए और साथ ही साथ फैटरिग संपत्ती केवल एक ही सधश्य को पैत्रिग संपत्ती मिलेगी इस कानून के जरीए फरिवार के बाकी लोगों को मतले महाँ उत्रादिकारी जो था वो यह दृति प influen को मिलेगा और वह किसी मिलेग उसे करना है उस्के बात पिद तीन को क्या है स्रमिक शेत्र में जाना है पड़ेगा शोरब करना ही पड़ेगा इस तरह से यह पर जिस समय इंडर रिंडर पेस्ट नाम मिना का रोट अक्समा फेल गाहता था तो उसका वी उनधा उनको फायदा मिला कि यह पार सेवनिक ओन जुत हुत आप पेड़ भरने तो इस तरह से हम देखेंगे आफरीका में जो इंवर पेस नामक जो बिमारी फैली थी उन्हीं स्वस्थी में तो उसे आखिर में जो सालों को फेड़ भरने के लिए इन जानवरों को लाया गया और साथ जो समस्य थी वह प्रारम हो गई और उसके बाद भारत में अनुबंदित श्रमिकों का जाना भारत से जो अनुबंदित श्रमिकों ने को ले जाना भी इतने साल आपको रहना है वहां पर क्या करना है तिसरे जन्दा को कुछ लोगों के आयब में व्रिद्धी हुई और उसके सांसा दूसरे उसमें बेहिसाब धरीबी और कुल शेट्र में यह तकनिकी जो है प्रगति के रूप में दूसरे शेट्र में उत्पिणन की नए जहां से यहां आना इससे क्या हुआ लोगों को अत्री पाइदा भी हुआ है लोगों की आये भी बढ़ी लेकि कुछ लोगों को उससे संकर्ड या दूब्डी उठाना पड़ा फिर उनीसवी सदी में भारत और चीन के लाखों मज़दूरों को यहां पर क्या करना पड़ा अग्रिमेंट जो बनाया जाती थी तो इसके तहत उन्हें ले जाया जाता था और इन अधुबंद्धों के मात्यम से ही यह सर्थ होती थी कि मजदूर अपने मालिक के बगानों के पांस साल तक मतलब एक अनुबंदित होता था कि कितने साल वहां पर कार करना कितने साल तथा और यह जयते होगी कि अपना अपने में लॉट के आरे थे इस तरह से देखेंगे कि कुछ रमिक जो हैं बढ़ गया था उस समय जमीन से भाड़ा खांपान नगबागानों के लिए जो जमीनों को साफ कर दिया गया था परिवरतन को योत बार इस तरह से भाड़ा नह करने पर इस तरह से उनकी जमीनों को भी लोग क्या कर लेते थे हड़ा पलेते थे क्योंकि करज में डूबा हुआ है और भाड़ा नहीं चुगा पा रहा है और वापस नहीं जा सकते तो इस तरह से अनुवधित स्रमिकों को मुख रूप से करीब याई दीप समू में मुख द के भाड़ा रहते थे वहां काम किया करते हैं उसक्तिया कार्य करते हैं उनको वहां तक भीजने का और वहां की व्यवस्था करने का वह सारे कार जो वह एजेंट देखते हैं प्र इनीश्वी सभी के जो इस अनुबंद की ववस्ता के बहुत सारे लोगों ने नहीं दास प्रथा को भी नाम दिया यह अपना कार्य करने के लिए कहां जाते थे विदेश जाते थे वह अनुबंद होता तो जिस तरह पहले बताए कि इंको पांत साल करना है तीन साल करना है उसके बाद लिए नहीं दास प्रथा इस समय के पास कारूनी अधिकार कहने के लिए भर को ही नहीं थि बलके इसके बावजूत मजूरों में जिन्दिगी बसर करने के लिए अपने अपने तरीके धूम निकाले के लिए कई तरीके धूम निकालते हैं कई हल हम वहाँ पर निकाल लेते हैं इस तरह से जमेकाल पर द्रोख भाव के लिए नाम पर जाना जाता था और यहां पर कई लूग विद्रोही धर्ब। से जमेका का रेश्री कायक के रुप में जाना जाता था इस तरह से भारतिया आप रवाशी और केरेबियाई जीव समू के बीच जो है एक ऐसे संबंदों की जलक देखी जा सकते थे जिसमें की तुरी निराद और गोयाना के मस्तूर चटनी इस तरह से कई चीजें उदारण ह हैं जो कि सब हम अपने दरीके से अपने पेशे बर पर लेखर हो जाए थे प्रियां पर देखिए कि ज्यादा तर अनुबंधित स्टमिक जो है उस समाथ रूच आने के बाद कुछ समय अधिकांस कीवल कुछ समय के लिए रिशिक्तावल की कुछ ठिकानों पर वापस भी च स्वश्णिय चंद्रपाल सी और इस तरह से बीश्वी सदी के सुरुवाती सालों में भी हमारे देश में राष्टवादी नेता इस प्रथा का विरोध करने लगे थे कि आवश्यक्ता और उसके ववस्था के लिए हम क्या कर सकने विदेश में भारतिय उद्यमी विदेश म यदि वयवाद करें वक्राइदेगी और सांति साथ देशी वसा आज positivity के डृष्ट में अते थी इसी लिए उनको और सांति सात इन पैस क्या विदेए के सबाविक है जैप्ता ना है ये बुश्पर्ना है बनाया गया था। यहां देखें हें। देखने को मिलते ही विदेश में किस तरह से उनके साथ कौन सी परिस यह उर्थपन होई थी पिर आगे हम देखेंगे ब्रिटैन में आयातिक कपड़ा सीवा सुल्क उपर सुप दिया जाए जिसमें कि भारतिया कपाज के आयात कम होने लगा था क्यों कि हम उस वस्तु को आयात करेंगे तो यदी शिवा सुल्क लगया है उसके मधियोगोश reagelog क्या करेंगे विए वर्थ चीज़ी महेंगी हो 1815 में घटकर 1530 क्यों हो गया क्योंकि इनुने सीमा सुर्थ बढ़ा दिया था किस पर आयात पर इसलिए हम कपास जो कमायात करते थे और साथी साथ उसको पादन भी घटकर 1530 रह गिया था आगे फिर हम देखेंगे यहां पर कपड़ों की रगाई उसकी इस्तिमाल होने वाले जो नील है और उसके बाद वहां पर 1820 के दसक में बड़ी हुई जो मात्रा थी आफीम का तो उसका हिस्सा भी सबसे बड़ा जादा रहा है कि ब्रेटेन सरकार भारत में अफीम की खेती कर अफीम उससा में बहुत मेंगा विक्ता था और वाक्या करते थी रोट के अपने उपने वेस में वह उस चीज का उत्पादर करा के अफीम को उंचे दामों में बेच दे दे थी उससी तरह से 19 सदी में भारतियों बजारा हम ब्रिटे सुद्यों की उत्पादों की बाढ़ा तो इस तरह से अपन शाषन करने का सोचने लगे तक तरो में के के मुट्री बर लोगी हमारी आथ सासन करने लगे और सो वर्स तक शासन किया कच्छे मालों के निर्यात और अजापा हुआ ब्रिटेन में माल भारत भीजा जाता था इसमें ज्यादा होती थी और इसके चक्क जाती ते अपने देश में उसी तरह से ब्रिटेन भी यहां से व्यपार की अधिवीज जो हासल हुआ क्यों कि यहां पर भी उनीश्वी सदी में विस्व की अर्थवस्था करूप कम करने के लिए एहम भूमी का उसम उन्होंने अदा कि और फिर ब्रिटेन में जो था अधि चाहिं अधिर जा नहीं मैं जो कि लिए जाती तो आन समयς होती मतलब हमारे शक्तेषक कश्रा मारे शवार की जाता था इस तरह से कि एग लग होती हम देखें गे कि इसवेस बर आ जो करते थे किस तरसे करते थे जो बिजनस करते थे अपनी वेस्वात को के से ने वन्हों बढ़ाया वो चीज़ें हमने देखी और जो भीन नुख्षान होता थे भर-ठैय जो है घरी है अ कंब